Hello Dosto नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के दिन लेके आया हूं मैं Monday के लिए best intraday trading tips, जो कि आपको एक जोरदार और एक शानदार प्रॉफिट दे सकते हैं। ठीक है, उससे पहले एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगा दोस्तों आप लोगों को कि अगर आप लोग हमारी Profit guru channel को फर्स्ट टाइम विजिट करें तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, क्योंकि डेली बेसिस पे हम इंट्राडे की टिप्स फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को प्रोवाइड करते हैं। और हाँ, फ्री ऑफ कॉस्ट से एक और चीज़ आप लोगों के लिए है कि आप लोग अगर है हमारे लिंक के अकॉर्डिंग demat account open करवाते हैं, जैसे Angel broking या upstox में, तो आप लोग को फ्री ऑफ कॉस्ट काफ़ी चीज़ें मार्केट की सिखाई जाएगी और इंट्राडे की जो टिप्स एंड रिकमेंडेशन रहती है जो आप लोगों को प्रोवाइड की जाएगी हमारे तरफ से। और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों हमारा टेलीग्राम का भी लिंक दिया हुआ है, आप वहां पर जाके इजीली तरीके से फ्री ऑफ कॉस्ट से वहां पर ज्वाइन हो सकते हो, क्योंकि वहां पर एक इंट्राडे की टिप्स डेली बेसिस पे अपडेट की जाती है। ठीक है, तो चलिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए मार्केट अपडेट दे देता हूँ। तो मार्केट आप देख सकते हो, मार्केट में काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल पे के पास वापस मार्केट खड़ा है, मतलब ग्यारह हज़ार सॉरी बारह हज़ार के लेवल पे मार्केट एक बार फिर से यहाँ पर खड़े होते देखने को मिल रहा है। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हो 11,930 के लेवल पे बंद हुआ है, करीबन जीरो पॉइंट टू एट परसेंट की। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हो सकता है कि Monday को इसे सस्टेन भी कर जाए, क्योंकि मार्केट में काफ़ी बड़ी न्यूज़ आ चुकी है। वो न्यूज़ क्या है दोस्तों, आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो, क्योंकि हमने वीडियो अपलोड कर दिया है। ठीक है, अब देखिए करीबन 29 स्टॉक ऐसे थे लास्ट फ्राइडे को जो पॉजिटिव थे, करीबन 21 स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली। ठीक है, टॉप गेनर की अगर लिस्ट देखोगे तो Maruti, Mahindra and Mahindra, Tata steel, power grid and auto, Bajaj auto. मतलब अगर मैं बात करता हूं दोस्तों ऑटो सेक्टर से रिलेटेड, तो ऑटो सेक्टर में काफ़ी तेज़ी हमें लास्ट फ्राइडे को देखने को मिली थी दोस्तों। वहीं अपन अब टॉप लूजर की बात करते हैं, UltraTech cement, H C L tech, Hindustan Unilever, GAIL India and Hindalco, ये पांचों कंपनी में काफ़ी हाई वॉल्यूम के साथ, काफ़ी हाई चेंजेस के साथ गिरावट देखने को मिली थी, जिसके कारण काफ़ी मोमेंटम मार्केट में बना रहा था। अब देखिए दो स्टॉक आप लोगों के लिए लाया हूं, proper technical and fundamental research के अकॉर्डिंग है। ठीक है, जो भी टारगेट एंड स्टॉप लॉस देता हूं उसको प्रॉपर नोट डाउन करिए। कुछ भी नहीं समझ में आता हो या किसी स्टॉक से रिलेटेड भी चीज़ें पूछना हो नीचे कमेंट कर सकते हो, कमेंट का प्रॉपर तरीके से रिस्पॉन्स दिया जाएगा। और, और भी चीज़ अगर नहीं समझ में आती है तो आप लोग आपके फाइनेंशियल एडवाइजर या ब्रोकर से भी कंसल्ट कर सकते हो, या टारगेट या स्टॉप लॉस भी नहीं समझ में आता है तो वो आप लोग आपके हिसाब से भी मेंटेन करके चल सकते हो। ठीक है, तो चलिए दोस्तों जो आपको Monday के लिए फर्स्ट स्टॉक है उसके ऊपर लेके चलता हूँ।
तो दोस्तों एक बार फिर से मैंने बैंकिंग सेक्टर का स्टॉक चूज़ किया है जिसका नाम है H D F C bank. ठीक है, H D F C bank का अगर मैं मोमेंटम बात करूं लास्ट फ्राइडे को तो उतना कुछ खास नहीं रहा था। बारह सौ छत्तीस रुपये पे मोमेंटम बंद हुआ था, zero point two six percent की तेजी करीबन अगर पॉइंट में देखोगे तो आप तीन रुपये पच्चीस पैसे। प्रीवियस क्लोज तेरह बारह सौ तैंतीस रुपये का, ओपन हुआ बारह सौ तिरतालीस रुपये, हाई लगाया बारह सौ अड़तालीस एंड लो लगा रहा है बारह सौ इकतीस रुपये का। आप देखोगे ओपन हाई लो सेम, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट मूवमेंट हमें देखने को मिलेगा। अब यहीं पर आप अगर देख रहे हैं दोस्तों कि मोमेंटम के हिसाब से तो आपको देखने को मिलेगा करीबन उन्यासी लाख क्वांटिटी का ट्रेड वॉल्यूम। ठीक है, मतलब काफ़ी कम है। अब देखिए ये एक्सपेक्टेड है कि जो दोस्तों दिसंबर मंथ में तेरह सौ पाँच रुपये का हाई था उसे यहाँ पर ब्रेक कर दे जल्द से जल्द, हो सके कि इसी महीने में अगर ब्रेक कर दे तो और काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल खुल जाएंगे H D F C bank के। ठीक है, टॉप सॉरी बावन वीक के अगर लो की अगर बात करते हो तो सात सौ अड़तीस रुपये का है जो कि तेईस मार्च दो हज़ार बीस का है दोस्तों। ठीक है, यहीं पर अपन देख लेते हैं अपन लास्ट फ्राइडे की डिलीवरी पैटर्न जो कि उनचास लाख की है दोस्तों, सॉरी उनचास परसेंट की है जो कि अड़तीस लाख तिरानवे हज़ार दो सौ एक क्वान्टिटी के देखने को मिल रही है। मतलब जो भी डाटा है दोस्तों वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है अपने लिए, एक एक चीज़ मार्केट में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, बस उसको पढ़ना आना चाहिए, प्रॉपर रिसर्च करना आना चाहिए। ठीक है, जितना डीप में चीज़ों को समझोगे उतना आप लोगों के लिए लॉन्ग टर्म में, इंट्राडे में, स्विंग में, शॉर्ट टर्म में, सब में प्रॉफिटेबल होगी। और सबसे पहले तो मैं बता देता हूँ दोस्तों कि शॉर्ट टर्म में जो भी ट्रेडर्स इन्वेस्टमेंट करता है उसको प्रॉफिट नहीं होता है, सबसे पहली बात तो ये है। ठीक है, बाकी चीज़ें आप लोग जो मेंशन करते हो वो आप लोगों के लिए काफ़ी गलत होती है। ठीक है, तो चलिए आप चार्ट पे लेके चलता हूँ, क्या मोमेंटम मिलता है ये अपन देख लेते हैं। तो अब चार्ट का अगर आप फेस देखोगे दोस्तों तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है शुरू से ही, मतलब फर्स्ट लेवल से ही स्टॉक में गिरावट बनना चालू हो गई थी। नया सपोर्ट यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर, फिर फिर नया सपोर्ट, फिर ऊपर, फिर यहाँ पर नया सपोर्ट, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा रिकवरी किया है। क्या हो सकता है कि और सपोर्ट बनाए, लेकिन दोस्तों ये एक्सपेक्टेड नहीं है, क्योंकि अब यहाँ से हो सकता है कि मोमेंटम काफ़ी अच्छा खासा आ सकता है, क्योंकि जो मोमेंटम बन गया है वो एक बार बन चुका है। अब यहाँ पर ऊपर के लेवल के लिए इंपॉर्टेंट जोन खुल जाएगा। पाँच दिन की अगर मैं बात करता हूँ तो पाँच दिन में करीबन दो परसेंट की तेज़ी, एक महीने की बात करता हूँ तो एक महीने में भी करीबन अठारह परसेंट की तेज़ी आप लोगों को देखने को मिल रही है। अगर मैं बात करता हूँ छः महीने की तो छः महीने में आप देख सकते हो तैंतीस परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न स्टॉक ने दे चुका है। पॉइंट में अगर देखोगे तो तीन सौ तीन पॉइंट का, मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट जोन है दोस्तों स्टॉक का तेरह सौ का लेवल ब्रेक होना। ठीक है, तो देखिए चार्ट पे अलग ही दिख रहा है, जो मोमेंटम आपको बता दिया है कि हाँ इस मोमेंटम के साथ हम स्टॉक को बाय की अपॉर्चुनिटी दे सकते हैं कि अपने को यहाँ पर चीज़ें समझ में आ रही है, चीज़ें मिल रही है। ठीक है, तो उसको किस प्रकार से गेन करना है ये अब अपने ऊपर है, कितने पॉइंट का टारगेट रखना है, कितनी जल्दी मार्केट से निकलना है। मतलब दोस्तों मार्केट में अगर जाना जाए तो मार्केट में घुसने का सही समय क्या है, मार्केट से निकलने का सही समय क्या है, ये अपने को पता चलता है तो अपन मार्केट के राजा बन सकते हैं। लेकिन ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि पता कैसे करें। तो चलिए मैं एक बार समझा के ही आपको बताता हूँ टारगेट एंड स्टॉप लॉस।
तो देखिए दोस्तों किस प्रकार से मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं ये बोल रहा हूँ कि दोस्तों मान लो कि आपने प्रॉपर रिसर्च करी, प्रॉपर रिसर्च करने पे आपने एक पॉइंट ढूंढा, एक पॉइंट ढूंढा मतलब मान लो पाँच रुपये का स्टॉक है, आपने सोचा पाँच रुपये दस पैसे से स्टॉक को मैं बाय करूँगा, तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि पाँच रुपये दस पैसे कितनी जल्दी आ सकता है, ठीक है, कितनी जल्दी आएगा और टारगेट क्या देके जाएगा। अब आप सोच रहे हो कि यार पाँच रुपये वाला स्टॉक पचास पैसे का मूवमेंट करेगा, इम्पॉसिबल है। अगर आप वहाँ पर बीस पैसे भी प्रॉफिट लेके निकल रहे हो तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ना, मतलब पाँच रुपये तीस पैसे का ये टारगेट लगाई और बाहर निकली, मतलब आपको दिख रहा है कि ऊपर स्टॉक का रजिस्टर है पाँच सौ बीस रुपये, तो आपको क्या करना है, पाँच सौ बीस नहीं रखना है। आप अगर पाँच सौ सत्रह भी रोक दो ना दोस्तों तो आप का मतलब छोटे नहीं हो जाओगे, नहीं आप मतलब कमज़ोर हो जाओगे या आप गरीब बन जाओगे, तीन रुपये छोड़ दोगे तो। उसके बाद स्टॉक कहीं भी जाए, आपने प्रॉफिट सही जगह बुक कर लिया है, निकल गए सेकंड साइड, अपने लिए यही बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट जोन बताता हूँ, ठीक है। इंपॉर्टेंट जोन मतलब बारह सौ पैंतीस, सॉरी बारह सौ पैंतीस नहीं दोस्तों, सॉरी सॉरी बारह सौ अड़तीस रुपये, ये इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है। ये क्लोजिंग प्राइस आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, पैंतीस का है, यहाँ पर छत्तीस का है, ये इंपॉर्टेंट जोन है। अगर गैप ऑफ ओपनिंग दे रहा है चालीस पैंतालीस, आप बाय कर सकते हो, क्योंकि टारगेट थोड़ा बड़ा मिल सकता है स्टॉक का, आपके लिए बहुत होगा। अब देखिए मैंने देखा है, मुझे कैंडल पे दिख रहा है कि हो सकता है बारह सौ साठ तक जाएगा, लेकिन मैं बारह सौ साठ पे नहीं बुक करूँगा, मैं बुक करूँगा तो बारह सौ अड़तालीस या मिनिमम मिनिमम साइड पे बारह सौ बावन पे, तो मैं हो सकता है कि यहाँ पर बारह सौ बावन पे बुक कर लूँ, ठीक है। तो ये मेरे लिए टारगेट जोन बनेगा। अब मैंने कहाँ देखा था बारह सौ साठ में, अगर बारह सौ बावन पे बुक कर लूँगा तो मेरे लिए प्रॉफिट तो है ना दोस्तों, मुझे यहाँ पर बारह से चौदह पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा है, मेरे लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब यही है, अब टारगेट स्टॉप लॉस कि आप अब नीचे आप सपोर्ट ढूंढ रहे हो, सपोर्ट ढूंढ रहे हो, आप सपोर्ट आपको बारह सौ बीस मिल रहा है, तो क्या आप बारह सौ बीस का सपोर्ट लेवल लगा के स्टॉप लॉस लगाओगे? नहीं ना, आप लगाओगे कि यार मैं बारह सौ में अगर मैं पाँच पॉइंट कैसे ले लूँ या सात पॉइंट का ले लूँ तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो आप अच्छा है ना बारह सौ इकतीस के ए, मतलब लेके टारगेट स्टॉप लॉस लेके निकल जाइए। अब मान लो कि अगर और गिरते गिरते बारह सौ बीस तक स्टॉक चले गए तो वहाँ पर अगर लॉस बुक करोगे तो कितने पॉइंट का लॉस होगा, अठारह पॉइंट का, लेकिन अपन तो साठ पॉइंट पे निकल गए ना। तो ये होता है सही समय मार्केट से निकलने का और सही समय मार्केट से एग्जिट और इंटर करने का। तो आपको ये टारगेट है दोस्तों, ये बाइंग लेवल है और ये अपना स्टॉप लॉस है, ठीक है। बारह सौ अड़तीस से बाय करना है, बारह सौ बावन का टारगेट लगाना है, बारह सौ इकतीस का अपने को स्टॉप लॉस लगाना है। इसके साथ आप जाओगे काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल आपको इसमें मिलेगा। तो चलिए सेकेंड स्टॉक के ऊपर लेके चलता हूँ। तो दोस्तों सेकंड स्टॉक भी बैंकिंग सेक्टर से ही है, जिसका नाम है ICICI bank limited. ICICI bank में भी अगर आप देखोगे तो लास्ट फ्राइडे उतना कुछ खास मूवमेंट नहीं था। अगर आप देख रहे हो 0.84% की तेजी है, पॉइंट में देखोगे तो 3.54% की, और अगर पॉइंट में देख रहे हो क्लोजिंग प्राइस तो चार सौ सोलह रुपये का है। प्रीवियस क्लोज चार सौ बारह रुपये नब्बे पैसे, ओपन हुआ चार सौ सत्रह रुपये, हाई लगा रहा है चार सौ नब्बे रुपये और लो, लो लगा रहा है चार सौ ग्यारह रुपये। अगर आप देखोगे तो स्टॉक में करीबन आसानी से सात आठ पॉइंट का मोमेंटम हुआ है। लेकिन अगर मैं वॉल्यूम ग्रोथ की बात करूँ तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है वॉल्यूम ग्रोथ, करीबन दो करोड़ इक्कीस लाख क्वांटिटी का काफ़ी इंपॉर्टेंट ये हो जाता है। अब देखिए दिसंबर मंथ का इसका भी बावन बिक का हाई है करीबन पाँच सौ बावन रुपये का, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल स्टॉक के लिए है। बावन बिक का लो तो आप चेक कर ही सकते हो चौबीस मार्च का, जो कि दो सौ अड़सठ रुपये का है, ठीक है। अब इसका अपन डिलीवरी डाटा देख लेते हैं क्या है, तो डिलीवरी डाटा आप चेक कर सकते हो दोस्तों, करीबन इकतीस दशमलव छियानवे परसेंट की है, जो कि सत्तर लाख उन्यासी हज़ार का देखने को मिल रहा है दोस्तों। मतलब अपने लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें, काफ़ी इंपॉर्टेंट डाटा देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो चलिए अब अपन लेके चलता हूँ इसके भी चार्ट पे क्या मोमेंटम मिलेगा यह आपको समझा देता हूँ। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगर आपको चार्ट दिख रहा है तो चार्ट में भी वही मोमेंटम दिखेगा जो आपको एच डी एफ सी के चार्ट पे देखने को मिला। मतलब ऊपरी लेवल से गिरावट, ठीक है, गिरावट, नया सपोर्ट लेवल, फिर नया हाई लेवल, मतलब स्टॉक में एक यू चार्ट बन रहा है, ठीक है, यू चार्ट बन रहा है। फिर उसके बाद नीचे तो हो सकता है क्या स्टॉक फिर ऐसा बनाए, मतलब ऐसा तो स्टॉक ने बना दिया है, अब क्या वापस से ऐसा बनाएगा? तो दोस्तों हो सकता है बना सकता है, लेकिन अपने को कुछ पॉइंट देखने को मिल रहे हैं। पाँच दिन के डाटा देखोगे तो पाँच दिन के डाटा में सपाट तेज़ी, एक महीने के चेंज में अगर उन्नीस बीस परसेंट की तेज़ी, छः महीने में काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न आप देख सकते हो स्टॉक में उन्नीस बीस परसेंट की। तो यही है मोमेंटम दोस्तों। ये देखिए मोमेंटम का फेस अगर देखते हैं तो ये जोन अपने लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। बैंकिंग सेक्टर में न्यूज़ भी आ चुका है दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट तरीके से, तो अपने लिए काफ़ी ईजिली है दोस्तों स्टॉक में रिटर्न निकालना इंट्राडे में तो खास करके, ठीक है। तो ये है मोमेंटम, ये जोन से अपन स्टॉक को बाय करके चलेंगे। चलिए टारगेट एंड स्टॉप लॉस बता देता हूँ। तो दोस्तों टारगेट एंड स्टॉप लॉस बताने से पहले एक बार मैं फिर से बोलना चाहूँगा, अभी तक अगर आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जाके फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए प्रॉपर तरीके से नोट डाउन करिएगा स्टॉक में कहाँ से बाइंग पोजीशन अपन बना सकते हैं। बाइंग पोजीशन की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों चार सौ उन्नीस फटाक से एग्जीक्यूट होगा पोजीशन, ठीक है। फटाक से बाहर निकलना है तो कितना, सॉरी चार सौ चौबीस रुपये का अपन टारगेट लेके निकल जाएंगे, मतलब एक परसेंट से ज़्यादा का है, इससे इंपॉर्टेंट अपने लिए ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, ठीक है। चार सौ उन्नीस, चार सौ चौबीस टारगेट है। स्टॉप लॉस की अगर मैं बात करता हूँ तो करीबन टारगेट के साथ साथ आप चार सौ सत्रह का स्टॉप लॉस लेके चलिए, ये अपने लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट, दो रुपये का, क्योंकि स्टॉक में वन साइडेड तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है मंडे को, ठीक है। तो दोनों ही स्टॉक बैंकिंग सेक्टर से, दोनों स्टॉक में बाय की अपॉर्चुनिटी देखने को मिली है। जो चार्ट पे दिखा है उसके भी आप पे बोला हूँ, जो न्यूज़ है उसके भी आप पे आप लोगों को बताया है। अब आप लोग आपके हिसाब से किस प्रकार से मेंटेन करोगे ये आप लोग आप खुद डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए अब मैं यहाँ पर वीडियो क्लोज करता हूँ। वीडियो क्लोज करते समय यही बोलूँगा, आप लोगों को वीडियो पसंद आया दोस्तों तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि डेली बेसिस पे इंट्राडे के टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाता रहता हूँ। Thank you दोस्तों।